फांसी की सजा से फिलहाल बचा है। कर्नेल एनकाउंटर के दौरान जॉइंट कमिश्नर रहे कर्नल सिंह ने एनबीटी से की बात 2008 से विवादों में रहे बटला हाउस एनकाउंटर को 15 साल बीत गए। दोषी ठहराए गए आतंकी आरिज खान की मौत की सजा को गुरुवार दिल्ली हाई कोर्ट ने उम्रकैद में बदल दिया। दिल्ली पुलिस इंस्पेक्टर मोहन चंद शर्मा की हत्या के लिए ट्रायल कोर्ट ने आरिज को मौत की सजा सुनाई थी। बटला हाउस एनकाउंटर किताब में कई राज खोलने वाले ईडी के पूर्व डायरेक्टर और इस एनकाउंटर के दौरान जॉइंट कमिश्नर रहे कर्नल सिंह ने एनबीटी को बताया कि हाई कोर्ट के फैसले से स्पेशल सेल की कार्रवाई और क्राइम ब्रांच की जांच सही साबित होती है। लिहाजा दोषी ठहराए गए अहमदाबाद, जयपुर, बगलार, दिल्ला, आरिज उर्फ जुनैद को राहत यूपी में किए उस पर हुए उसमें से नहीं मिली, बस फांसी की सजा से वह बचा है। अभी तक दो केस में जजमेंट फाइनल, हालांकि मेरी जानकारी में है कि दिल्ली पुलिस इसे हुआ है, जबकि 2008 से अब तक 15 एक सेंट्रलाइज्ड ट्रायल होना चाहिए था, उसका ट्रायल वहां चल रहा है जहां साल हो गए, जैसे गुजरात में ब्लास्ट हुए, लेकर सुप्रीम कोर्ट में अपील करेगी। कर्नल सिंह ने बताया कि इस केस में दो एंगल से जांच हुई, एक जांच टेररिज्म को लेकर, दूसरी एनकाउंटर को लेकर। एनकाउंटर की जांच क्राइम ब्रांच ने बहुत ही साइंटिफिक एविडेंस के साथ की, यही वजह है जजमेंट क्राइम ब्रांच की जांच पर आधारित है। दूसरी जांच इंडियन मुजाहिदीन ने जो बम ब्लास्ट वोट बैंक के लिए कुछ लोगों ने एनकाउंटर को कहा था फर्जी, वह सही था। स्पेशल सेल का कर्नल सिंह बताते हैं कि उस समय असेंबली और लोकसभा के चुनाव नजदीक थे, ऐसे में कुछ नेताओं ने पूर्व एनकाउंटर को राजनीति से जोड़ने की कोशिश की थी। बयानबाजी कर बिना तथ्यों के आधार पर एनकाउंटर पर सवाल खड़े करने लगे। चूंकि जब जिम्मेदार नेता अपने बयान देने लगे तो लोगों के मन में बेवजह का शक पैदा होने लगा कि जरूर कुछ गड़बड़ है। उस समय ऐसी बयानबाजी से स्पेशल सेल के खिलाफ एक माहौल खड़ा कर दिया गया था, लेकिन बाद में नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की जांच हुई। यह मुद्दा हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में भी गया। कोर्ट ने भी यही माना कि एनकाउंटर सही है। उसके बावजूद कुछ लोग एनकाउंटर को फर्जी बोलते रहे, जिसमें तब के एसीपी संजीव यादव, इंस्पेक्टर मोहन चंद शर्मा और पूरी टीम ने बहुत ही मेहनत से इनपुट जुटाकर एक्शन लिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि इंडियन मुजाहिदीन का लगभग पूरी तरह सफाया कर दिया। उस दौरान एनकाउंटर पर जानबूझकर सवाल खड़े किए गए थे, मगर कोर्ट का फैसला पहले भी और अब भी परिस्थितिजन्य मजबूत साक्ष्य, ठोस जांच पर है। DELHI POLICEO सिंह ने बताया फैसले से सेष सेल की कार्रवाई और क्राइम ब्रांच की जांच सही, जहां ब्लास्ट हुए वहां की कोर्ट में ट्रायल चल रहा है, जबकि सर्भी में आरोपी लगभग कॉमन है। इस पूरे प्रोसेस में ट्रायल लेट हो रहा है। सभी जगह के केस में एक ही ग्रुप शामिल है, तो सही यह होता कि एक ही जगह सेंट्रलाइज्ड ट्रायल होना चाहिए था, जिससे केस फास्ट ट्रैक कोर्ट में चल सके। एक्शन क्राइम ब्रांच की जांच सिंह नुसार एनकाउंटर केस में दो लोग मौके से भागे थे, एक शहजाद और दूसरा आरिज उर्फ जुनैद। इन्होंने पुलिस टीम पर फायरिंग भी की थी, जिसमें हमारे जांबाज इंस्पेक्टर मोहन चंद शहीद हुए थे। एक हेड कांस्टेबल बलवंत को हाथ में फ्रैक्चर आया था। यही आरिज उर्फ जुनैद 2018 में नेपाल बॉर्डर से पकड़ा गया था। 2021 में लोअर कोर्ट के फैसले और अब गुरुवार को हाई कोर्ट के फैसले से पता चलता है कि स्पेशल सेल की कार्रवाई एकदम सही दिशा में थी।